दोस्तों कि आप ले से नूब्रा वैली की जर्णी जो है वो बाइ बस या पब्लिक ट्रांसपोर्ट से करना चाहते हो और इस बात को लेके confused हो कि बही क्या कोई बसिस चलती है नहीं चलती चलती है तो टाइमिंग्स क्या है फेर क्या है कितनी बसिस चलती है कौन-कौन सी नू की संषब मतला वैली जर्णी ताइमिस में आप लोछी ट्रांसपोर्ट उससे ट्रावल करने की सूचे ओ तो वही ये ना तो सिर्फ आपके पैसे बचाता है इस तरह का mode of transport बल्कि आपको एक local way भी देता है कि आप locally locals के साथ में कैसे travel कर सकते हो तो उसका अपना ही एक अलग experience है और बहुत सारे जो solo travelers है या couple travelers है जो पूरी taxi को afford नहीं कर सकते हैं और किसी रीजन से वो tourist taxi का group नहीं बना पा रहे हैं वो इस mode को बहुत जादा prefer करते हैं तो पिछले वीडियो में अभी तक इस सब series जो मैं चला रहा हूँ लदाक की travel guide series के अंदर श्रीनगर ले highway की bus service और मनाली ले highway की bus service पे बात कर चुकी है अब आप इ दूब्रा वैली में तुर्टुक हुंडर दिसकेट पनाम एकसुमूर यहां पर कोई bus चलती है नहीं चलती उनके fares क्या है टाइमिंग्स क्या है उन सब पर इस वीडियो में बात करने वाले हैं तो चलिए फिर शुरू करते हैं जल्दी से हलो नमस्ते और जुले अगर आप इस चैनल पर नए है तो मेरा नाम धीरेजय और मैं आप सभी की हिमालन ट्रिप से उनको यादगार और सेफ बनाने में आपकी हेल्प करता हूं चलिए अब टॉपिक पर आते हैं और बात करते हैं नूब्रा वैली की बसिस की जो लगबग लगबग आठ से नौ बसिस हैं जो पूरे हफते में नूब्रा वैली के लिए निकलती हैं जिनको आप अवेल कर सकते हो डिफरेंट डिफरेंट लोकेशन्स की हैं तुर्टूग, सुमूर, पनामिक, दिस्कित, हुंडर तो हम एक एक करके इन सभी बसिस पे बात करेंगे औ और सबसे पहले में बात करने वाला हूँ जो सबसे कौमन साइट सींग प्लेसे हैं नूब्रा वैली के दिस्कित और हुंडर की बसिस के बारे में देखिये तीन बसिस है जो पूरे हफते में ले से दिस्कित के लिए चलती है जो की अपना मंगल वार यानि की ड्यूजडे, गुरुवार यानि की Thursday और शनिवार यानि की Saturday को चलती है तो इन तीनों दिन पे ही आप ले से नूबरा वैली जो है बस से आप ट्रावल कर से तो ले से दिस्कित की खास तोर से अगर मैं बात करूं तो अगर टाइमिंग की बात करें तो ले के bus stand से सुबह सुबह 6 बजे के लिए दिस्कित के लिए रवाना होती है इन तीनों दिन और अगर आपको दिस्कित से ले वापस ट्रावल करना है तो यही तीन buses है जो जब दिस्कित पहुँचेंगी तो उससे अगले दिन जैसे की बुधवार हो गया और शुकरवार हो गया और इतवार हो गया वेडनेस डे, फ्राइडे और संडे जो दिसकित से ले की जरनी की टाइमिंग है या बस की टाइमिंग है वो सुबह सुबह साथ बजे दिसकित से निकलती है तो सुबा 6 बजे ले से निकलती है दिस्कित के लिए और अगले दिन सुबा 7 बजे दिस्कित से निकलती है ले के लिए अब नूबरा वैली में आप दिस्कित पहुँच चुके हैं तो वहाँ पर आप Monastery जो है दिस्कित की उसको विजट कर सकते हो तो फोड़ा बहुत हिचाई को गयरा करके वहां चाहिएगा उपर का रास्ता आपको बस नहीं लेके जाएगी दिसकित मुने स्ट्री तक तो लोकल्स ट्रावल कर रहे होंगे तो उनके साथ हिचाई कर लीजेगा टूरिस्स ट्रावल कर रहे होंगे तो उनके साथ कर तो हुंडर सिर्फ 7-8 km दूर ही है दिसकित से तो एक बार आप दिसकित पहुंच जाएंगे तो वहां से इसली आपको कोई ले सकते हो हिचाइक कर सकते हो किसी से लोकल जीप जो चलती है उस रूट के ऊपर दिसकित से तुर्टु की तरफ या फिर थौइस की तरफ या फिर ह कोई ना कोई option जरूर आपको मिल जाएगा जहां पर आप यह चोटी सी जर्नी जो है क्विकली कवर कर सकते हैं एक बार दिसकित बस से पहुंचने के बाद ले से पर अगर आपको हुंडर भी बस से ही पहुंचना है तो सुबह 6 बजे हर मंगलवार और गुरुवार सलती है स्कुरू विलेज के लिए स्कुरू विलेज जो है अपना थोएस जहां पर एरस्ट्रिफ है आर्मी की उससे थोड़ा सा आगे है तो अगर आपकी डेट्स या दिन जो है वो क्लाश कर रहे है इन डेस पे तो आप इस बस को भी अवेल कर सकते हो अपना हुंडर जान दिन सुबह इस गुरू वाली बस निकल जाएंगी तो अगर आप मंगलवार आ रहे हैं तभी आप गुरू वाली बस वो तो आपको दो दिन मंगलवार भी बुधवार भी इसकित में रुपना पड़ेगा और तभी आप इस बस को लेके हुंडर जा पाओगे तो इसलिए म अगर बात करेंगी आपको आगे तुर्टुग जाना है तुर्टुग विजिट करना ऐ ले से या फिर दिसकित पहुँचने के बाद में तो भई शनीवार को सुबह सुबह 6 बजए हर शनीवार सुबह 6 बजए के आसपास ले बस टैंट से तुर्टुग के लिए बस निकल अगेन या फिर हिचाई करके जैसे मैंने हुंडर के लिए बताया वो सब यूज करके टूरिस से लिफ्ट वगेरा मांगे वहां तक पहुंच सकते हैं और वापस तुर्टुक में आके नाइट स्पेंड कर सकते हैं अगले दिन सुभा सुभा ये बस जो है फिर से तुर्टु वैली का वो है सुमूर और पनामिक सुमूर में मुनेस्ट्री है और पनामिक में हॉट वाटर स्प्रिंग है और साथ साथ में यह रापसो नाम की एक ऑफबी टाइप की लेक है या पॉंड कहलो उसको जिनको आप विजिट कर सकते हो नुब्रा वैली के अंदर तो अगर आ पनामिक से भी आगे तक जाती है खीमी और ताक्षा नाम की विलेज़िस हैं जो की अपना सियाचिन वारशी विलेज की तरफ पढ़ते हैं सियाचिन बेस कैम की मैं बात कर रहा हूँ उसी डारेक्शन में पढ़ती हैं ये विलेजिस तो वहां तक जाती है अब जो टूरिस्ट वगेरा है अब सियाचिन तक अलाव हो गए है पर मुझे पता नहीं है कि कोई बस सियाचिन तक जाती है नहीं जाती है तो आपको हाँ पनामिक में पता करना पड़ेगा जैसी मुझे कोई अपडेट मिलेगी मैं इस वीडियो के दिस्क्रिप्चन में जरूर अपडेट कर दूँगा पर हाँ पनामिक जो है आप इस बस से जो मंगलवार को ले से सुबा सुबा निकलती है उससे कर सकते है सुमुर से आगे है पनामिक जाने के लिए आपको लोकल शेयर जीप सोगेरा का उपयोग करना पड़ेगा अब बात आती है कि आप एक बार इन प्लेसे पे ले से पहुँच गए हो अब इनके बीच में आपको ट्रावल करना है कि आपको दिस्कित से तुर्टुक जाना है या जो है अपना तुर्टुक और पनामिक की साइड दोनों साइड पे ठीक्ठा कनेक्टिविटी दी हुई है बस इसकी एक डेली बस है जो दिस्कित से हुंडर के लिए हर रोज धाई बज़े के आसपास चलती है अगें आप इसको लेके भी अपना हुंडर की तरफ जा सकते ह अगर आपको तुर्टुक तक नहीं जाना है तो आप ये अगले दिन सुभा-सुभा तुर्टुक से छे बज़े के आस सबस निकलती है और अ एसे ही पनामिक में और दिस्कित के बीच में ये भी सुभा सुभा साथ साढ़े-7 बजे के आज-पास एक डेली बस चलती है जिस के जरिये आप पangenामिक वहाँ सकते हो और अगले दिन उसी बस के जरिये वापस दि्सकित आ सकते हो या फिर पनामिक से अगर आपको ले की बस जो मिल रही है अगर आपके days or dates clash कर रहे हैं तो आप अनामिक से सीधा फिर ले भी जा सकते हो जब भी आप हिमाल्याज में travel करते हो तो पूरी responsibility के साथ travel करो और वहाँ पे कुड़ा कच्रा जो है वो मत पहला तो दोस्तों अब इन सब बसिस के बारे में जानने के बाद आपको ये पता चल गया होगा कि वही नूब्रा वैली जो है अच्छे वे में काफी अच्छे वे मे में connected है बसिस से या पब्लिक ट्रांसपोर्ट से ले से नूब्रा वैली तक भी नूब्रा वैली की जो मिजर लोकेशन से और नूब्रा वैली के अंदर भी जो दोनों एंड्स हैं दोनों छोर हैं कि अपना एक बनामिक वाला एंड हो गया और दूसरा तुर्दुक वाला ए तो हमेशा जो टिकेट है ना वो एक दिन पहले ले के बस्टेंट से दिस्कित के बस्टेंट से तुर्दु के बस्टेंट से पनामी के बस्टेंट से जहां से भी आप ट्रावल करने वाले हैं अगले दिन एक दिन पहले इवनिंग में जाके ले लिजेगा ताकि आपकी टि ना करें ये वाली, अब एक एकर के बात करते हैं कि इन बस इसका किराया क्या है, तो भई ले से जो दिस्कित के बीच में बस सर्विस चलती है, उसका किराया लगबग लगबग 135-1440 रुपे, 1500 रुपे तक मान लीजिए होगा, वन वे का मैं बात कर रहा हूं, और अगर आपक अगर आप रिटर्न टिकेट बुक करते हैं, सेम बस में वापस आने के लिए अगले दिन, तो लगबग आपको 300 रुपे के आसपास देने होंगे, ले से तुर्टुक की बस की बात करें, तो 230-500 रुपे के आसपास वन वे किराया है, और अगर रिटर्न टिकेट की बात करे तो लगबग किराया 200 रुपे के आसपास होगा, और रिटर्न टिकेट जो होगी, वो आपकी 700-340 रुपे के आसपास की पड़ेगी, ऐसे ही जब आप दिसकित से तुर्टुक की तरफ ट्रावल करेंगे, तो लगबग 100 रुपे के आसपास का किराया होने वाला है बस की टि अगरा जो हैं, खास्तोर से हुंदर में, या फिर दिसकित के बाहर की साइट पे उनकी बात करें, तो लगबग लगबग आपको 700-800 रुपे पर पर परसन में easily वहाँ पर कोई होमस्टेप मिल जाएगा, जहां पर आपको जो मील्स हैं वो लगबग लगबग 300-400 रुपे मे रहने की, पीने की और ट्रांसपोर्ट की कॉस्ट को तो लगबग लगबग 1500-400 रुपे के आसपास, 1500-600 रुपे के आसपास में आप पब्लिक ट्रांसपोर्ट के थुरू टेज का दो दिन का नूबरा वैली का ट्रिप जो है कर सकते हो, अगर आप बजट पे रहोगे तो ऐ ऐसे ही अगर आप तीन दिन इसमें आड़ कर दोगे तो आप तुर्टु जा रहे होगे आप अनामिक जा रहे होगे वहां पे एक नाइट और स्पेंड करोगे तो 800-900 रुपे मैक्सिमम से मैक्सिमम हजार ले लीजे तो वही 1500-1600 आपका 2500 के आसपास में आप तीन दिन का ट पब्लिक ट्रांस्पोर्ट से एक्स्प्लोर करने के कुछ कॉमनली आज कोश्चन है जो बार बार चैनल पर आते तो मैंने सोचा उनको भी एड्रेस कर देते हैं इस वीडियो के अंदर जिसमें सबसे पहला जो कोश्चन आता है वो याता है कि धीरेज भाई अगर बस मिस हो बस पकड़के आ जाओगे अगले दिन तो वह ऐसा कोई बस तो नहीं है जो बाद में आपको मिल जाएगी बट जो शेर्ड लोकल टूरिस्ट टैक्सी होती है वो नूबरा वैली में अल्मोस्ट दिन भर चलती है नूबरा वैली के लिए तो आप वो पकड़ सकते हो कोई सबरो कोई की साप ऐसे नूबरा वैली तक पहुँआ सकते हो दूसरा कोशन है कि टाइम ये बसषु नूबरा वैली तक पहुंचने कि तो अगर कृसी ले से हम दिसकी तक जो की करीबन सबा सो 125 किलोमेटर के आसपास दूर है ले से करीबन आपको 6-7 घंटे के आसपास लग जाएंगे जो ब्रेक्स वगेरा आएंगे बीच में जैसे लंच के लिए बस रूखेगी स्नैक्स के लिए बस रूखेगी उन सब को मिला के थोड़ा धी आप नहीं है जिनके थुरू आप इन बस ले से नूबरा वैली जाने की जो भी बस यह विदिन नूबरा वैली जो बस इस उनकी ऑनलाइन टिकेट खरीद पाएं अभी तक नहीं है दो हजार चौबिस जनवरी की मैं बात कर रहा हूं अभी तक कोई ऐसी एप या फिर वेब पाएं अब चौथा कोशन आ जाता है कि यह बस इस कितनी कमफर्टेबल होती है क्या कमफर्टेबली मैं इन बस इस में ट्रावल कर सकता हूं नूबरा वैली तक नहीं कर सकता तो मेरे दोस्त यह जेके ऐसार टीसी की स्टैंडर्ड बस इसमें बहुत मातरा में कमफर्ट लेके वो टेंपू ट्रावलर्स वगयरा रन करते हैं यहां नूबरा वैली तक ट्रावल करने के लिए तो आप उनको एक्स्प्लोर कर सकते हो एक दिन आपको पहले चाहिएगा आप वहां पे उन टेंपू ट्रावलर्स की इन ट्रावल एजेंसे टिकेट करी सकते हो अफको आपको फोटो खीचनी है वीडियो बनाना है उसके लिए बस रुखेंगी तो दोस्तों क्योंकि ये स्टैंडर्ड जेके साटीसी की बस इस हैं जो कि लोकल पब्लिक के लिए चलती है टूरिस्ट के लिए स्पेशली बस नहीं चला जाती तो आपके लिए ये बस कहीं पे भी लोकल साइट सींग के लिए नहीं रुखने वाली है जो इसके नॉर्मल स्टॉप्स हैं जैसे खाने पीने के लिए या बाथरूम ब्रेक्स के लिए वहाँ पे बस रुखेंगी तो वहाँ पे अफकोर्स ये बस जब वहाँ पे रुखेंगी तो आप वहाँ उतर के जो काफेटीरिया है उसमें सूप पोगारा ले सकते हो अगर बस थोड़ी देर तक रुखी हुई है तो या फिर फोटो या वीडियो क्विट्ली लेके अपना बस में बैठके नीचे उतर जाएए अब अगर 15 में जादा देर तक बहतर व्यूज मिलेंगे तो दोस्तों ये था ले से नूबरा वैली बस से कैसे ट्रावल करा जाए पबली ट्रांसपोर्ट से कैसे ट्रावल कर जाए अब अगला वीडियो जो होगा उसमें हम बात करेंगे पैंगॉंग लेक अगर आपको ट्रावल करन मैं जल्द से जल्द करने ही कोश्च करूँगा तब तक के लिए दोस्तों जुले और हिमाल्याज जो है उनको क्लीन रखने में अपना पार्ट जरूर प्ले करते रहें